Sandesh Khali कांड में पकड़े गए Shahjahan Sheikh को बचाने के लिए Mamta Banerjee ने पूरा सरकारी अमला झोंक रखा है। पुलिस से लेकर अधिकारी तक सब के सब Shahjahan Sheikh के बचाव में उतर आए हैं। इसी वजह से CBI को मामले की जांच करने में मुश्किलों का सामना करना पड़ रहा है। CBI ने बंगाल पुलिस की शिकायत हाईकोर्ट से कर दी कि पुलिस उन्हें सहयोग करने के बजाय जांच में अड़ंगा लगा रही है। पुलिस की इस हरकत से नाराज हाईकोर्ट ने पश्चिम बंगाल सरकार से मामले की जांच कर रही CBI के साथ सहयोग करने का निर्देश दिया है। कोर्ट ने कहा कि पश्चिम बंगाल के उत्तर चौबीस परगना जिले के संदेशखाली में केंद्रीय जांच एजेंसी को सहयोग करने के लिए राज्य सरकार अधिक पुलिस बल को भेजे। अदालत की निगरानी में हो रही जांच पर CBI की अंतरिम रिपोर्ट पर हुई सुनवाई में शामिल वकीलों ने ये बात बताई। मुख्य न्यायाधीश टी एस शिवगणनम की खंडपीठ ने CBI से Shahjahan Sheikh पर आरोप लगाने वाली महिलाओं के बीच विश्वास पैदा करने और महिला अधिकारियों को संदेश खाली भेजने के लिए भी कहा। CBI ने अदालत के सामने उल्लेख किया कि वो जमीन हड़पने की शिकायतों की ठीक से जांच नहीं कर पा रही है क्योंकि राज्य के अधिकारी सहयोग नहीं कर रहे हैं। अदालत ने राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग को भी संदेश खाली मामले में एक पक्ष बनने की अनुमति दी। राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग ने ही घटनास्थल पर जांच टीम्स भेजी थीं। दस अप्रैल को मुख्य न्यायाधीश टी एस शिवगणनम और न्यायमूर्ति हिरणमय भट्टाचार्य की खंडपीठ ने फरवरी से संदेश खाली निवासियों द्वारा उठाए गए कृषि भूमि पर कब्जा करने को लेकर बलात्कार, छेड़छाड़ तक सभी अपराधों की जांच करने का आदेश CBI को दिया। उसी दिन अदालत ने उत्तर चौबीस परगना जिला प्रशासन को पंद्रह दिनों में संदेश खाली में सुरक्षा कैमरा और स्ट्रीट लाइट लगाने का आदेश दिया। अदालत ने जिला प्रशासन से अपने आदेश पर कार्रवाई करने और जून में मामले की दोबारा सुनवाई होने पर रिपोर्ट पेश करने को कहा। इसके पहले सुप्रीम कोर्ट ने हाईकोर्ट के दस अप्रैल के आदेश को चुनौती देने वाली बंगाल सरकार की याचिका पर सुनवाई जुलाई तक के लिए स्थगित कर दी है और साथ ही ये भी कहा था कि वो मामला सुप्रीम कोर्ट में लंबित होने के बहाने हाईकोर्ट से किसी सुविधा की मांग न करे। संदेश खाली कांड का मुख्य आरोपी हाईकोर्ट के हस्तक्षेप के बाद अट्ठाईस फरवरी को गिरफ्तार होने से पहले शाहजहां पचपन दिन तक फरार था। उसे सार्वजनिक वितरण प्रणाली घोटाला के सिलसिले में पांच जनवरी को उसके घर पर छापा मारने वाली ई डी की टीम पर हमले की साजिश रचने के आरोप में गिरफ्तार किया गया था। Bureau report, News of India.